नमस्कार। तो उत्तराखंड का भी कल रात को रिजल्ट आ गया। यूपी का ही खाली राउंड टू का रिजल्ट बचा है। अगर मैं नॉर्थ इंडियन स्टेट्स की बात करूं, क्योंकि इसके अलावा बाकी सबका आ ही रहा है। राजस्थान में ऑफलाइन का राउंड चल रहा है। और खैर इसके माध्यम से मैं सिर्फ उत्तराखंड की बात नहीं करूंगा। तो देखिए फिर से वही, पहले तो वही चीज़ बाबा प्रूव होती है, फ्री एग्जिट एक सौ मैंने भी चेक किया था, वन सेवेंटी थ्री नंबर पर भी ये जो नया कॉलेज है गौतम बुद्धा, ये मिल गया है। वन सेवेंटी थ्री मैंने भी चेक किया था कि जिसको नॉर्मली जिसे कहते हैं ना कि ओपन सीट मिल गई है। देखिए ये देखिए अगर तो वन सेवेंटी एट पे तो है ही, जिसको आप फीमेल को देख रहे हैं। और मैं इसको जब सर्च कर रहा था तो I think one seventy three तक भी सीट मिल गई है। ये स्टेट कोटा की सीट तो खैर इतनी नीचे आ गई। तो ये आपको जानते हैं कि उत्तराखंड में भी स्टेट कोटा होता है जिसमें फीस फोर्टी परसेंट कम हो जाती है, और वो इतने कम नंबरों पे आ गया है, राइट। तो अगर आप स्टेट कोटा वालों को देखिए कितने लकी हैं, बिल्कुल जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं और 171 नंबर पे उनको स्टेट कोटा मिल रहा है, जो कि कम फीस हो जाती है। तो जो उत्तराखंड के बच्चे होंगे तो कोई दिक्कत वाली बात हुई नहीं। और ऑल इंडिया कोटा भी काफ़ी आराम से मिल गया है, बहुत कम स्कोर पे। और इससे आपने क्या सीखा? दूसरा, इसी में जो श्री गुरु राम राय, जो कि बहुत अच्छा गिना जाता है, उसका भी जो कट ऑफ है वो 298 आ गया है। तो बेसिकली मैं ऐसे दिखा सकता हूँ कि मेरा एक स्टूडेंट ही है, और ऐसे नाम नहीं होना चाहिए पर कोई बात नहीं, आपको कौन सा उसका नंबर मालूम है। देखिए 297 है इस बच्चे के, और मैं चेक कर रहा था तो <clears throat> 299 पे भी मृदुल शर्मा को मिल गया, दो नंबर से रह गया। सिमिलरली जो फेमस कॉलेज है जिसको हम हिमालयन जॉली ग्रांट कहते हैं, वो भी बहुत इस बार दिक्कत नहीं हुई है लोगों को उस सीट को लेने में। अब इस <clears throat> एनालिसिस से कहने का क्या मतलब है, हमने कल ही हरियाणा का एनालिसिस तो किया ही था। सो देखिए जो मैं बार बार कह रहा था और जो मुझे पहले एक प्राउड है, तो इसी बच्चे की मैं बात करूं। देखिए मेरे पास स्टूडेंट आते हैं, इनके आपने नंबर देख ही लिए, तो टिपिकल केस 297 जब पहले दिन काउंसलिंग के लिए जो आप लोग भी कॉल करते हैं, और मैंने बोला जी आपकी क्या प्रायोरिटी है, डेफिनेटली ये डेढ़ करोड़ रुपया खर्च नहीं करना चाहते थे और इसी तरह के बच्चे। लेकिन सर एक लिस्ट बनाई हमने कि ऑफ कोर्स फर्स्ट चॉइस है अगर हमें जॉली ग्रांट मिल जाए, क्योंकि that is arguably the best college in North India. Himalayan Jolly Grant नहीं मिलता तो number two M M U Mullana Ambala, ठीक, वो नहीं आता नंबर थ्री श्री गुरु राम राय देहरादून, नंबर चार आदेश, क्योंकि देखिए 297 है तो हमें मालूम था कि हम शारदा, श्री राम मूर्ति की रेंज के बाहर हैं, ठीक है ना। फिर जो यूपी का भी नंबर थ्री कॉलेज हो जाता है which is Rohilkhand या मुजफ्फरनगर, ठीक है, वो यूपी वालों को पसंद है, लेकिन अगर मैं ऑल इंडिया पर्सपेक्टिव से बात करूं तो मैंने कई बार कहा है ना कि देखिए शारदा, श्री राम मूर्ति, सुभारती की बात अलग है, लेकिन उसके बाद तो फिर अपना आदेश भी ठीक ही है जो कुरुक्षेत्रा वाला, मतलब अगर हम उसको यूपी के नंबर पाँच तक आ जाएं जो कि रोहिलाखंड और मुजफ्फरनगर मेडिकल हो जाता है, खासकर अगर आप दिल्ली साइड पे रहते हैं तो, और आदेश पास पड़ता है। और फिर ये था कि भाई नंबर पाँच चार सर कुछ नहीं हो पाता, तो मैंने ही कहा कि जी आपका एसजीटी आपकी जेब में है, टू नाइन्टी सेवन मार्क्स में एसजीटी कहीं नहीं जाएगा। राउंड राउंड पहला आता है जी, सब लोग घबरा जाते हैं, है ना। उत्तराखंड के दोनों कॉलेज की कट ऑफ आप हम याद ही हमें कितनी थी, मतलब खासकर अगर आप उत्तराखंड से बिलोंग नहीं करते। फिर अपना हरियाणा में तो पूछो ही मत, चार सौ चार सौ नंबर झज्जर की भी जारी थी। So definitely parent student panic होते हैं, पर यहीं पर आता है काउंसलर का कॉन्फिडेंस। और वो कॉन्फिडेंस इस साल जो आया वो आया यूपी का राउंड वन का रिजल्ट देख के, जिसमें हालत बहुत ख़राब हो गई थी। जब 120 नंबर पे सीट मिल गई, मैं कहा जी यूपी ने सारा साफ कर दिया, क्योंकि यूपी यूपी के पास पैंतालीस सौ प्राइवेट कॉलेज की सीट्स हैं। तो आप मान के चलिए जब इस बार साढ़े तीन सौ नंबर वाले को यूपी का नंबर चार कॉलेज मिल गया, तीन सौ नंबर वाले को यूपी का नंबर आठ नौ कॉलेज मिल गया, तो यूपी ना ने, ने सबको ख़त्म कर दिया राउंड वन में ही। वही हुआ। अब जब राउंड टू का रिजल्ट आना शुरू हुआ तो मुलाना जैसा कॉलेज भी तीन सौ तेरह नंबर पे गिर गया, राइट। फिर हरियाणा तो पूछो ही मत, जो हमने कल देखा, और आज अगर हम उत्तराखंड देख रहे हैं तो इसकी भी हालत टाइट हो गई है। और मैंने कहा ना कि तीन सौ नंबर पे तो रामराय आ गया है ओपन में, और गौतम बुद्धा की तो पूछो मत, वो तो दो सौ के भी नीचे गिर गया है। That means अब सबको कॉलेज मिल गया। इसका इंटरप्रिटेशन क्या है? अब देखिए, मैं अपने स्टूडेंट की बात करूँ, मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ कि why you need a counselor, या क्यों आपको दिमाग से काउंसलिंग करनी होती है। अब इसे लक कह लीजिए, बैड लक कह लीजिए, लकी बोलूंगा मैं तो, कि अभी तक उनका एक भी सिक्योरिटी डिपॉजिट खराब नहीं हुआ। तो जो हमने पांच कॉलेज चुने थे उनकी तीन काउंसलिंग हो गई, एमसीसी, उत्तराखंड, हरियाणा, राइट। एक जगह दो लाख दिए, एक जगह वन लाख, एक जगह वन लाख। हम पैनिक नहीं हुए। राउंड टू में उन्होंने बोला सर एसजीटी भी भर दें, मतलब लोग घबरा जाते हैं, डेढ़ महीना हो गया काउंसलिंग स्टार्ट हुए। मैं कहा नहीं सर, सिर्फ आदेश भरेंगे क्योंकि एसजीटी जेब में है। और सच बताऊं आदेश भी दो नंबर से रह गया, क्योंकि आदेश में कट ऑफ तीन सौ दो गई है, सिर्फ दस पाँच सात बच्चे बचे थे, ठीक। श्री गुरु नारायण में तो दो बच्चे ऊपर हैं बस, और मुलाना में तेरह। तो अभी राउंड टू हर जगह खत्म हो गया है। हर कॉलेज की कट ऑफ से हम दो दो नंबर नीचे थे। और मैं बात कर रहा हूँ you know first preferences की, तो मैं बाबा कहता हूँ ना कि एसजीटी तो हमारी जेब में ही था। अब अगर आदेश आ जाता राउंड टू में, जो बिल्कुल चार नंबर से रह गया, तो फिर आदेश लेना पड़ता, या आदेश छोड़ दे तो एक लाख रुपए जाने का नुकसान होता। तो सर को यही था कि मिलके चलो सर, वैसे तो मेरा विश्वास है कि मुलाना राउंड थ्री में पक्का आ जाएगा, राउंड थ्री में।
लेकिन फिर भी you know उनकी बात बड़ी करते हुए घबराते तो हैं ही, फिर भी जिससे बोलते हैं ना कि मैंने अपना कॉन्फिडेंस दिखाया कि नहीं सर हम एस तो पक्का नहीं भरेंगे। तो हमने राउंड टू में वही मुलाना भरा, एमसीसी में भरा था, उत्तराखंड में दो ही भरे, गौतम बुद्धा नहीं भरा, वो तो आराम से मिलना ही था, और हरियाणा में आदेश भरा, हम जरा सा मिस कर गए। लेकिन हमने ये भी देख लिया कि हम जरा सा मिस कर रहे हैं और मुझे पूरा यकीन है एमसीसी राउंड थ्री में उनको मुलाना मिल जाएगा, वो नहीं मिलेगा तो हरियाणा राउंड थ्री में सौ परसेंट आदेश मिल जाएगा। और जैसा मैंने कहा ना कि एच तो हमारी जेब में ही है, तो कट ऑफ देखते हुए ना आपको एक कॉन्फिडेंस आता है। और वो कॉन्फिडेंस मैंने कहा ना हरियाणा की कट ऑफ देख कर नहीं आया था, वो कट ऑफ आया था यूपी की कट ऑफ देख के कि यूपी इतना गिर गया था राउंड वन में। और मैं बार बार कहता हूँ कि यूपी चूंकि फ्री एग्जिट राउंड वन में नहीं है, बच्चे सीरियसली भरते हैं, तो यूपी तरह से ना ट्रू रिफ्लेक्शन दे देता है नॉर्थ इंडियंस को, खासकर कि प्राइवेट कॉलेजेस में क्या हो रहा है। समझे आप? गवर्नमेंट की बात अलग है, प्राइवेट में वो बता देता है कि क्या हो रहा है। तो अगर यूपी इतना गिर गया था तो हमें मालूम था कि जितने भी ये फ्री एग्जिट वाले हैं जो राउंड टू में, देखिए मुलाना भी, वो सॉरी सोलन भी कहने को टू थर्टी मार्क्स हैं, पर उसके नीचे बच्चे बहुत कम हैं। तो लोग मुझसे पूछ रहे हैं सर अब क्या होगा, तो डेफिनेटली अब, और देखिए फिर से भाई सिर्फ यूपी में एनआरआई सीटें नहीं हैं, हरियाणा में भी एनआरआई सीटें हैं, एमसीसी में भी होती हैं और हिमाचल में भी हैं। और जो थर्ड राउंड में वो कन्वर्ट होकर बन जाएगी नॉर्मल सीट्स। दैट से मुलाना नीचे आना ही आना है, क्योंकि एनआरआई सीट काउंसलिंग में जनरल बन जाएगी राउंड थ्री में, आदेश की एनआरआई सीट नॉर्मल बनेगी राउंड थ्री में, वो मिल जाएगा। और उत्तराखंड में मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि जिसने भी भरा होगा राम राय वो शायद ले लेगा, नहीं छोड़ेगा, बशर्ते कि अगर वो भी 340 नंबर वाला उसको आदेश मिल गया तो शायद वो राम राय क्योंकि फीस ज़्यादा पड़ती है नहीं जाएगा, तो क्या पता राम राय की सीट भी निकल जाए। जॉली ग्रांट मैं फिर भी बोलूँगा कि मॉपअप में फ्रेश मिलना मुश्किल होगा, क्योंकि सारे राम राय वाले ही जॉली ग्रांट के लिए अपग्रेड मार देंगे मॉपअप में, क्योंकि वहाँ पर एनआरआई सीटें नहीं है ना उत्तराखंड में। तो इस सबको देखते हुए एनीवे मेरे क्लाइंट को तो एमएमयू मुलाना ही मिल जाएगा राउंड थ्री में, नहीं तो जैसे मैंने कहा आदेश कन्फर्म है, मतलब सौ परसेंट मुलाना है, सौ परसेंट आदेश है और नाइन्टी नाइन दो सौ परसेंट आई तो था ही। तो हमें मुलाना मिलने वाला है और हमारा एक भी रुपया सिक्योरिटी डिपॉजिट खराब नहीं होने वाला। तो देखिए इसे ही कहते हैं काउंसलिंग प्लानिंग। और ये मैंने इसलिए भी एक्सप्लेन किया कि मेरे पास परसों से कई फ़ोन आ रहे हैं, जो मैंने लास्ट वीडियो कल डाला, सॉरी, कि सर वही है, हमारे 180 190 नंबर हैं, झज्जर मिला है, पानीपत मिला है, हम ले या ना लें, या आपकी रीडिंग क्या कहती है, हमको बेटर कॉलेज मिल सकता है, चाहे वो सोलन की बात करें या अगले राउंड में एसजीटी की बात करें या अल्फला की बात करें या उत्तराखंड में गौतम बुद्ध की बात करें। क्योंकि देखिए गौतम बुद्धा भी नया कॉलेज खुला है, दो साल पहले खुला है, बट समटाइम मैं ये कहता हूँ कि जब कॉलेज नया है तो कम से कम जो बाकी फैसिलिटी है, देखिए मौसम भी एक फ़र्क पड़ता है, साढ़े पाँच साल, माहौल क्या है कॉलेज का, कल्चर क्या है। जॉली ग्रांट तो हर चीज़ में अच्छा है, मुलाना हर चीज़ में अच्छा है, श्री गुरु राम राय हर चीज़ में अच्छा है, लेकिन अगर let's say मैं गौतम बुद्धा और एनसी को कंपेयर करूँ, राइट, या झज्जर को कंपेयर करूँ, तो फिर भी भी I will go with Gautam Buddha कि कम से कम एक उत्तराखंड का कल्चर है, देहरादून का कल्चर है, अच्छा मौसम है, बच्चा कम से कम साढ़े पाँच साल कंफर्टेबली तो रहता है, तो ये भी फ़र्क आ जाते हैं। तो अब ये जो हमारे बच्चे हैं एक सौ, क्योंकि मेरे फ़ोन आए कल, ऑफकोर्स उन्होंने पैसा भी दिया, और मैं अब आप सबको फ्री में समझा रहा हूँ कि जैसे 180 नंबर है, 170 नंबर है, झज्जर एलोकेट हुआ है, और मुझसे ये पूछ रहे हैं सर झज्जर रिपोर्ट कर दें या अगले राउंड में हमें बेटर कॉलेज मिल सकता है। और मैंने यही को समझाया, जब हम जानते हैं कि झज्जर वगैरह हर जगह एनआरआई सीट है जो राउंड थ्री में कन्वर्ट होती है, तो राउंड टू में जहाँ एक लाख रुपए जाने थे आपको ये कॉलेज भरने की जरूरत ही नहीं थी। लोग कहते हैं सर 160 नंबर थे, हमें पता नहीं था ना मिलेगा नहीं मिलेगा बाद में। और मैंने कहा नहीं, अगर आपने मेरा ऑडियो सुना है यूपी वाला कि राउंड वन में यूपी ने सब साफ कर दिया है, तो इस बार कॉन्फिडेंस बहुत हाई है, सबको सीट मिलेगी, नॉर्थ के अंदर मिलेगी, 130 नंबर पे मिलेगी। तो असली बात यही है, देखिए जो मैं समझाता हूँ लोगों को, तो कल से कई फ़ोन आ रहे हैं कि सर अब हम क्या करें, हम यहाँ पर सीट ले लें या हम वेट करें। तो मेरा ये मानना है कि राउंड थ्री में बहुत अच्छी आपको ऑप्शन मिल सकती है, और शायद मेरे तो अपनी रीडिंग कहती है कि इस बार झज्जर और एनसी की सीट तो खाली जानी चाहिए जिस तरह से सब कुछ चल रहा है। तो क्योंकि मैं कहता हूँ यूपी में जो लोग फीस भर चुके हैं राउंड वन में ही, आपको पता है यूपी में भी राउंड वन फ्री एग्जिट नहीं होता, तो सब लोग फीस भी भर देते हैं। तो अब जिसको 160 नंबर में यूपी का सबसे नीचे वाला कॉलेज भी मिला है, मैं मानता हूँ, जैसे नारायणा कानपुर हो गया या वरुण अर्जुन हो गया, अब वो वहाँ पर फीस जमा करा चुके हैं। अब वहाँ से विड्रॉ कराएंगे तो आपके पूरे बारह लाख रुपए खर्च खराब हो जाएंगे, तो लोगों ने वहीं जाना है। तो इस बार झज्जर पानीपत की तो सीटें सौ परसेंट खाली जाने वाली है, आप मेरी बात मान लीजिए, झज्जर की तो पक्का जाएगी। तो झज्जर की सीट तो हर बंदे के लिए रिजर्व पड़ी है, चौथे राउंड में भी चाहे घर जाके ले लेना। तो जो जोर मारना है मार लीजिए, हमारी सहायता चाहिए काउंसलिंग स्ट्रेटजी बनाने में अभी भी कॉल कीजिए nine six four three three six two three two zero पे। और इसी वीडियो में बता दूं कि एमएमयू सोलन का मॉपअप होने होएगा, अभी सीट मैट्रिक्स रिलीज होगा, काफ़ी सीटें निकलती हैं एनआरआई वाली। और हिमाचल का एमएमयू सोलन का जो मॉपअप राउंड होता है वो कॉलेज में होता है, वो हिमा, हिमाचल अथॉरिटी नहीं कराती है। काफ़ी वहाँ पर इंफॉर्मेशन का गैप रहता है, मिसकम्युनिकेशन रहती है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि लाला जी ने पहले ही बात कर रखी होती है। लेकिन देखिए उसकी भी एक लिमिट होती है, तो अगर मेरिट वाले बच्चे समय से पहुंच जाएंगे ना मॉपअप के सेंटर में या लोकेशन में, तो इनको सीट देनी पड़ती है, इनको आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कराना पड़ता है। लेकिन उसके लिए अलग से फॉर्म भरवाया जाता है जो सोलन वाला खुद भरवाता है, अलग से डीडी लेते हैं। ऐसी कई कॉम्प्लिकेशन है जो एक आम इंसान को पता ही नहीं चलेंगी, और उसी के लिए हम स्पेशलिस्ट हैं एमएमयू सोलन में। आपको मैं तो ऐसे बोलूँगा एमएमयू सोलन के मॉप अप राउंड में टेक केयर करने के लिए, क्योंकि बाकी हर जगह तो मॉप अप राउंड बड़ा ट्रांसपेरेंटली होता है, सिर्फ हिमाचल का ही मॉप अप राउंड है जो थोड़ा सा खुफिया होता है। तो आपको हमारी हेल्प चाहिए तो कॉल अस, ओवरऑल काउंसलिंग के लिए हेल्प चाहिए तो call us nine six four three three six two three two zero. आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।